हेलो एब्रिवान दिस इस शिवानी आपकी अपनी फिटनेस कोट्स आज में फोर योगा आसनास बताने वाली हो जो आपको थायुरेट लेवल कम करने में बहुत-बहुत हेल्प करेंगे और बहुत ही आप एनरजेटिक फिल करेंगे तो अगर आप इस चार योगा आसनास को यूटीन में एड करते हैं तो आपको बहुत ही अच्छी रिजल्ट आने वाले हैं तो हमारा पहला आसन है सर्वांग आसन इसको शोल्डर स्टेंड योगा बोस भी कहते हैं तो इस वेरी गुड योगा आसनास फॉर यो थारट लेवल को कम करने में बहुत-बहुत हेल्प क कि जिएगा आप बहुत लोगों से नॉर्मल तरीके से नहीं हो पाएगा तो सबसे पहले आप इस तरह से ट्राइ करें वाल के पाच जितना अपनी बोडी को ले जा सकते हैं लेक्स को स्ट्रेट करें और अपने हिप्स को उठाते हुए धीरे-धीरे अपने पैर को आगे ल नेक्स्ट आता है हमारा हल आसन सो पहले आप सरवांग आसन स्टिती में आएंगे फिर धीरे से अपना लेक बैंड करते हुए बाक की तरह स्प्रेट करेंगे शुरू में थोड़ी प्रॉब्लम आएगी बड़ धीरे जब आप प्रेक्टिस करेंगे तो इसली आप इस आसन नेक्स्ट आता है हमारा कोबरा पोज विच इस और भोजंग आसन इन्हेल करते हुए अपनी बॉड़ी को ऊपर लेके जाएंगे हैंड को अपने जितना आप अच्छी तरह से स्ट्रेच कर सकते हैं बाक की तरफ शोल्डर को स्ट्रेट रखेंगे शोल्डर को आप नहीं कर ना नेक्स आसना आता है हमारा कामल पोज इन्हेल करते हुए बाक अगेन अधर साइड इन्हेल करते हुए बाक धने जेल नॉमल ब्रीथ आपको अपनी नेक पे स्ट्रेच फिल आएगा अधिस इस और वेरी गुड़ी यूग आसना पर यूर थायर्ट आपको शोल्डर में भी स्ट्रेच फिल आएगा और लोर अब्डॉमनल में भी आप स्ट्रेच फिल करेंगे तो यह थे फोर योगा आसना जो आपको थारट लेवल को कम करने में बहुत बहुत हैं करेंगे तो थांक यू सो मुच फॉर वाचिंग माई वीडियो प्लीस लाइक अच शेर विद यूर फ्रेंड यूर्लिटिव जिनको प्रॉब्लम्स है और वो फाइंड आट करते हैं कि थारट में हमें कौन-कौन सी योगा आसनाज करनी चाहिए तो ये वीडियो उनको बहुत हेल्प करेगा थांकी सो माच बबाई और स्टेए ब्लेट